नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जीतेंचावदरी स्वागत है आप सभी को आपके अपने एजुकेस्टनल चैनल जेके एडूटेक में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे आसकी कोड के बारे में कि आसकी कोड यानि कि आसकाई कोड क्या होता है और इसका इूच क् प्रशहारी कोड क्या है यानि या जिस्टेंदक कोड का निर्मार करके कम्प्यूटर को परचालित कर सकता है लेकिन उसके कोड केवल उसी के द्वारा पोग्रामों और आदेसों के लिए लागू होंगे इससे कंप्यूटर के परियोकरता प्रसपर सुचनाओं का आदान परदान तब तक नहीं कर सकते जब तक कि वे एक दूसरे द्वारा इस्तिमाल किये हुए कोड संकेतों से परिचालित परिचित नहीं सुचनाओं के आदान परदान की सुविदा के लिए अमेरिका में एक मानक कोड तयार किया गया है जिसे अब पूरे बिस्व में मानता प्राप्त है इस कोड को असकाई के नाम से जाना दाता है इसमें परतेक अंक अच्छरों वा संकेतों को आठ बीटों से दर्साया गया है आता इन आठ अस्तानों पर केवल जीरो और वन की संक्या ही लिखी गई है बीट अर्थाद बाइनरी डिजिट कम्प्यूटर की इसमृति की सबसे छोटी इकाई है यह इसमृति में एक बाइनरी अंक जीरो अथवा वन को परदर्सीत करता है यह बाइनरी डिजिट का छोटा रूफ है बाइट देखते हैं क्या होता है यह computer की इसमिति की मानक इकाई है computer की इसमिति में keyboard से दबाया गया प्रतेक अक्षर अंक अत्वा बिशेश चिन 8 byte में संचित होता है प्रतेक असकाई कोड 8 byte का होता है इस परकार किसी भी अच्छरों को इसमिति में संचित करने के लिए 8 byte मिलकर 1 byte बनाती है character संख्याओं के अलावा वह संकेत जो भासा और अर्थ बताने के काम आते हैं उधारण के लिए एटू लेके एटू से जेड या जीरो से लेके नाइन या कुछी special character यह सब जो है character कलाते हैं आस्की में ऐसे 256 कोड है मानक आस्की कोड का मान जीरो से 127 के बीच में होता है जबकि 128 से 256 तक character परिवर्दित यानिकि extended आस्की characters सेट होते हैं computer system सामानता character को संचीत करने के लिए आस्काई कोड का उपयोग करते हैं परते collector 8 bits का उपयोग करके संचीत होता है तो आई होग दोस्तों यह वीडियो आपको पसंदा होगा अगर यह वीडियो आपको पसंदा है तो फिलिज हमारे चैनल जेके एरूटेक को सब्सक्राइब का ना भूलें और साथ में बेल आइकन को ही प्रेस कीजिए ताकि जब भी जेके एरूटेक की तरफ से जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिलता है वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद